हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं pravin sir आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार lab assistant भर्ती प्रतियोगी परीक्षा के लिए जुड़ा हुआ हूं और आप सभी लोगों को physics विषय जो है वो पढ़ा रहा हूं। आप सभी लोग लगातार हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, आप सभी लोगों का प्यार लगातार हमारे वीडियोस को मिल रहा है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज की अपनी क्लास है थर्टी, तीस नंबर की क्लास है। इससे पहले की जो क्लासेस है वो हमारे यूट्यूब चैनल पर completely free of cost playlist के अंदर अवेलेबल है, आप आसानी से देख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं और अपनी तैयारी को जारी रख सकते हैं। ठीक है, और कैसे प्रिपरेशन करनी है, क्या करना है, इससे रिलेटेड वीडियो हमने अपलोड करा है प्लेलिस्ट के अंदर, वो भी एड ऑन है, तो आप जाकर के आसानी से देख सकते हैं क्या सिलेबस है, कैसे तैयार करना है, सब चीजों के बारे में। हम बात कर रहे थे अपने प्रकाश के व्यतिकरण के बारे में, जिसको अपन ने लास्ट क्लास के अंदर कंप्लीट कर दिया था और ये समझ लिया था कि प्रकाश का व्यतिकरण होता क्या है और इसका गणितीय विश्लेषण करके अपन ने ये भी देखा था कि किस प्रकार से जो है हम इसके फॉर्मूलाज को डेराइव कर सकते हैं और उन फॉर्मूलों पर बेस्ड किस प्रकार के क्वेश्चंस आ सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको दो तीन क्वेश्चंस के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है, आप लोग उस चीज को समझ पाए होंगे और आगे जो है आप अपने हिसाब से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अदरवाइज आप लोगों के लिए हम भी कुछ सॉरी क्वेश्चंस लेकर के जरूर आएंगे। अब बात करते हैं अपने आगे आज की क्लास की। तो आज की क्लास में अपन पढ़ने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसे आप डिफ्रैक्शन कहते हैं। तो आज की हेडिंग डालिएगा विवर्तन। हिंदी में क्या कहते हैं? विवर्तन। तो आप जल्दी से हेडिंग डाल दीजिए विवर्तन, और इसे इंग्लिश में कहते हैं डिफ्रैक्शन। जो भी विद्यार्थी आज पहली बार इस क्लास को देख रहा है उसे बता दूं कि ये क्लास जो है अल्टरनेट डेज पर होती है, एक दिन इसकी होती है, एक दिन एलडीसी की क्लास होती है और आपको रेगुलर ये क्लासेस मिलती है, संडे के दिन नहीं मिलती है केवल। ठीक है, सुबह ग्यारह बजे होती है ये क्लास। अब देखिए विवर्तन यानी डिफ्रैक्शन, तो ये है क्या? डिफ्रैक्शन आप अगर बोलोगे तो कहीं ना कहीं आपको ये लग रहा होगा कि ये डिफ्रैक्शन से रिलेटेड है। किससे? डिफ्रैक्शन जो है वो किससे रिलेटेड है? डिस्ट्रैक्शन से रिलेटेड है। और डिस्ट्रैक्शन का मतलब होता है कि जो चीज आप कर रहे हो उस चीज से भटक जाना थोड़ा सा, या आपके कर्तव्य पथ में भटकाव आ जाना, उसी को क्या कहते हैं? डिस्ट्रैक्शन कहते हैं। जैसे आप पढ़ने बैठते हो तो आप पढ़ते पढ़ते कई बार जो है अपना ध्यान कहीं और चला जाता है। हम बैठे फिजिकली रूप से यहाँ होते हैं लेकिन अपना दिमाग जो है वो हम नहीं लगा पाते हैं, होता है ना कई बार ऐसा। तो ये जो डिस्ट्रैक्शन है उसी प्रकार से डिस्ट्रैक्शन हुआ मानव के लिए। लेकिन जब बात की जाती है प्रकाश की, लाइट की, तब बात आ जाती है किसकी? डिफ्रैक्शन की। अच्छा सर, तो लाइट के मार्ग में जो डिस्ट्रैक्शन आएगा उसी को डिफ्रैक्शन कहते होंगे। बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, प्यारे प्यारे विद्यार्थियों, आप एकदम परफेक्ट सोच रहे हो कि जब मानव अपने कर्तव्य पथ से जो है दूसरे पथ पर चलने लग जाए या अपने कर्तव्य पथ से विचलित हो जाए तो उसे डिस्ट्रैक्शन कहते हैं। उसी प्रकार से जब प्रकाश अपने कर्तव्य पथ से विचलित हो जाए, अपने पथ पर चलते चलते डेविएट हो जाए, तो उसे कहा जाता है क्या? डिफ्रैक्शन। इस डिफ्रैक्शन के बारे में सबसे पहले जिस वैज्ञानिक ने बताया था वो था ग्रिमाल्डी। क्या नाम था? ग्रिमाल्डी। ग्रिमाल्डी नामक वैज्ञानिक हुए हैं, इन्होंने ही, ये इटली के रहने वाले थे, ठीक है। अब इटली के रहने वाले थे, सत्रहवीं शताब्दी की बात है ये, है ना, इतिहास में नहीं जा रहा हूं, बस थोड़ा सा बता देता हूं। तो सत्रहवीं शताब्दी की बात है, इटली के ये वैज्ञानिक है जिनका नाम है ग्रिमाल्डी। ये ग्रिमाल्डी नामक वैज्ञानिक जो है ये कहते हैं कि जो प्रकाश है, ये जो हमारा प्रकाश चलता है, वो प्रकाश के बीच में जो अवरोधक आएगा, उस अवरोधक का अगर माप, अवरोधक का माप, क्या, अवरोधक का माप यदि, यदि प्रकाश के, प्रकाश के तरंग दैर्ध्य, प्रकाश के तरंग दैर्ध्य के कोटि का, कोटि का है। इनका क्या कहना था? इनका यह कहना था कि जो प्रकाश जा रहा हो उस प्रकाश के बीच में कोई अवरोधक है मान लीजिए। अब अगर वो अवरोधक का जो साइज अगर अपन देखते हैं तो वो साइज अगर प्रकाश के तरंग दैर्ध्य के कोटि का है, यानी जो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य है, वेवलेंथ है, उस वेवलेंथ के ही लगभग इक्विवेलेंट अगर उस अवरोधक की साइज है तो फिर प्रकाश जो है अपने मार्ग से क्या हो जाएगा, डेविएट हो जाएगा। मतलब ये हुआ कि मान लीजिए ये कोई एक अवरोधक लगा हुआ है, ये क्या है, कोई अवरोधक है, ये क्या है, एक अवरोधक है, और इस अवरोधक पर मान लीजिए ये प्रकाश टकराया। अब ये टकराने के बाद में प्रकाश जो है मान लीजिए ऐसे डेविएट हुआ, ऐसे डेविएट हुआ, यहां टकराकर ऐसे डेविएट हुआ, ऐसे डेविएट हुआ, ऐसे बाहर निकलता है टकराकर, है ना। तो जो ये प्रकाश सीधा सीधा आ रहा था अब अपने मार्ग से विचलित हुआ है, इसी वजह से तो आप देखते होंगे कि आप अपने घर में लाइट चालू करते हैं, लेकिन एक कमरे से बाहर गेट के इधर कोनों में से कभी लाइट बाहर निकल रही होती है, कभी खिड़की में से बाहर जा रही होती है, तो वो क्यों पॉसिबल हो पाता है? वो पॉसिबल केवल और केवल इस विवर्तन के कारण हो पाता है। ठीक है, तभी तो भाई वो टकरा करके लाइट डेविएट होकर के बाहर आ पाएगी। अगर सीधे ही चलती तो जहाँ पर वो रास्ता नहीं होता वहाँ रुक जाता प्रकाश तो, लेकिन ऐसा नहीं होता है, हम ये देखते हैं आम जीवन में भी। तो प्रकाश का अपने मार्ग से किसी अवरोधक से टकरा करके विचलित हो जाने की जो घटना है उसे हम क्या कहते हैं? उसी को अपन विवर्तन कहते हैं। इंग्लिश में डिफ्रैक्शन कहा जाता है। इसके बारे में सबसे पहले ग्रिमाल्डी ने बताया था, फिर बाद में इसके ऊपर जो है हमारे, अ, रिसर्च हुई और इसके बारे में फिर फ्रेनेल नामक एक वैज्ञानिक है, उन्होंने भी बताया, फ्रॉनहोफर ने भी बताया है। तो इन्होंने भी अपनी अपनी तरफ से जो है इस विवर्तन को और ज्यादा डिस्क्राइब करने का और, और ज्यादा विस्तारित रूप से समझाने का प्रयास किया है। अब हम सबसे पहले जो है अपने विवर्तन की डेफिनेशन लिख लेते हैं, उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। ये चीज आपको समझाने के लिए है, तो आप एक तो ये कंडीशन लिख लीजिए कि हमेशा विवर्तन कब देखने को मिलेगा, जब अवरोधक का माप प्रकाश के तरंग दैर्ध्य के कोटि का होगा तब। समझ में आ गई बात। और ये डायग्राम आप चाहो तो बना सकते हो कि अवरोधक आया, प्रकाश है, ये आ रहा है, ये प्रकाश है, ठीक है, ऐसे ये क्या है, प्रकाश है, और ये प्रकाश टकराया तो ऐसे ऐसे डेविएट हो गया, इसी को कहते हैं विवर्तन। क्लियर। चलिए तो इसको एक बार आप नोट डाउन कर लीजिए, फिर मैं आपको विवर्तन की डेफिनेशन लिखवा देता हूँ। चलिए तो अब आप जो है डेफिनेशन लिख लेंगे विवर्तन की फटाफट, ठीक है। चलिए लिखना स्टार्ट करेंगे। किसी अवरोध, किसी अवरोध या अवरोध या द्वारक के, किसी अवरोध या द्वारक के किनारों पर, एक सेकंड, किनारों पर, किनारों पर प्रकाश का, प्रकाश के मुड़ने, प्रकाश के मुड़ने व उसकी प्रकाश के मुड़ने व उसकी, दिखाई तो दे रहा है आपको, अदरवाइज थोड़ा सा मैं एक सेकंड है ना, बस अब दिखाई दे रहा होगा। तो किसी भी अवरोध या द्वारक के किनारों पर प्रकाश के मुड़ने व उसकी ज्यामिति छाया में, ज्यामितीय, ज्यामितीय छाया, ज्यामितीय छाया में प्रसार, में प्रसार को प्रकाश का, को प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो किसी भी अवरोध या द्वारक के किनारों पर प्रकाश के मुड़ने व उसकी जो ज्यामितीय छाया है, जो उसका छाया बनेगा ना, इमेज, प्रतिबिंब जिसे कहते हैं, तो छाया, उसमें प्रसार को ही अपन क्या कहते हैं, प्रकाश का विवर्तन कहते हैं, यानी प्रकाश का डिफ्रैक्शन कहते हैं, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। समझ में आ गई होगी बात, मुझे उम्मीद है ऐसी, है ना। चलिए, इसमें वैसे थ्योरेटिकल क्वेश्चन ही आएगा, आगे अपन देखेंगे। अभी दो टाइप का होता है, फ्रेनल, फ्रॉनहोफर, उसमें अभी बस कंडीशंस वगैरह है वो याद रखनी है, इसमें ज्यादा न्यूमेरिकल इससे नहीं आने वाले इस विवर्तन टॉपिक से। तो चलो अब आगे आप लिखेंगे नेक्स्ट, जो कि है विवर्तन की, ये भी पॉइंट लिख लीजिए, विवर्तन की सैद्धांतिक यानी कि थ्योरेटिकल, सैद्धांतिक व्याख्या, सैद्धांतिक व्याख्या का, सैद्धांतिक व्याख्या का श्रेय, श्रेय फ्रेनल को, श्रेय फ्रेनल को जाता है। किसको जाता है? फ्रेनल को जाता है। ठीक है, तो इसका सैद्धांतिक तरीके से यानी थ्योरेटिकल रूप से जो विवर्तन समझाया है वो फ्रेनल ने समझाया है। आगे लिखेंगे, जिन्होंने, जिन्होंने सन 1815 में, सन 1815 में हाइगेंस तरंग, हाइगेंस तरंग सिद्धांत के आधार पर, हाइगेंस तरंग सिद्धांत के आधार पर, हाइगेंस तरंग सिद्धांत के आधार पर विवर्तन, विवर्तन की व्याख्या प्रस्तुत, प्रस्तुत की। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है, थ्योरेटिकल है बस, इसमें तो लिखना ही पड़ेगा भाई। तो विवर्तन की जो सैद्धांतिक व्याख्या है यानी थ्योरेटिकल जो आपके एक्सप्लेनेशन दिया गया था वो फ्रेनल ने दिया था, और ये फ्रेनल ने जो एक्सप्लेनेशन दिया था ये 1815 के अंदर जो हाइगेंस तरंग एक सिद्धांत था, हाइगेंस वेव थ्योरी थी, उसके आधार पर ही जो है हमारे फ्रेनल नामक वैज्ञानिक ने क्या किया था, तो प्रकाश के विवर्तन की घटना को समझाया था, उसके एक्सप्लेनेशन को प्रस्तुत किया था। ठीक है, अब बात करते हैं कि ये विवर्तन कितने प्रकार के होते हैं। तो विवर्तन बेसिकली दो प्रकार के होते हैं, एक होता है फ्रेनेल विवर्तन और एक होता है फ्रॉनहोफर विवर्तन। ठीक है, तो आप लिखेंगे विवर्तन के प्रकार, विवर्तन के प्रकार। अब विवर्तन के प्रकार कितने हैं, तो दो प्रकार हैं। ठीक है, चलिए, तो विवर्तन के दो प्रकार हैं। पहला है फ्रेनेल विवर्तन, कौन सा है? फ्रेनेल विवर्तन। और दूसरा आपका विवर्तन का प्रकार है फ्रॉनहोफर विवर्तन, फ्रॉनहोफर विवर्तन। ठीक है, समझ में आ गई होगी बात, मुझे ऐसी उम्मीद है। चलिए एक मिनट है ना, एक सेकेंड, ये विवर्तन से ही लिख देता हूं, विवर्तन। तो आपको याद रखना विवर्तन के दो टाइप्स है, फ्रेनेल विवर्तन और फ्रॉनहोफर विवर्तन। अब ये फ्रेनेल विवर्तन और फ्रॉनहोफर विवर्तन जो है, इन विवर्तन के अंदर जो अलग-अलग कंडीशंस है दोनों की, वो कंडीशंस हमें याद होनी चाहिए, क्योंकि एग्जामिनर जो है लगभग इनकी कंडीशन को लेकर के ही क्वेश्चन पूछेगा। तो हम पहले पढ़ेंगे फ्रेनेल विवर्तन के बारे में, उसके बाद पढ़ लेंगे फ्रॉनहोफर विवर्तन के बारे में। तो इसको एक बार नोट डाउन कर लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूं, फ्रेनेल विवर्तन के बारे में बता देता हूं। और रिकॉर्डिंग वगैरह सब सही हो रहा है, ठीक। चलिए, तो अब आगे लिखते हैं फ्रेनेल विवर्तन। अब इसमें भी पहले आपको थ्योरी ही लिखनी है, तो लिख लीजिए एक बार।
फ्रेनेल विवर्तन, ठीक है। चलिए अब फ्रेनेल विवर्तन के अंदर लिखेंगे, जब प्रकाश, जब प्रकाश स्रोत यानी जो प्रकाश का सोर्स है वो, तो जब प्रकाश स्रोत तथा प्रेक्षण बिंदु, देखने वाला जहां से देखेगा, प्रेक्षण बिंदु, प्रेक्षण बिंदु दोनों, दोनों द्वारक या अवरोधक, द्वारक या अवरोधक, द्वारक या अवरोधक से, से परिमित दूरी, परिमित दूरी पर स्थित, परिमित दूरी पर स्थित हो तो, हो तो विवर्तन फ्रेनेल विवर्तन कहलाता है। फ्रेनेल विवर्तन कहलाता है। समझ में आ गई बात? तो फ्रेनेल विवर्तन क्या है या फ्रेनेल विवर्तन कब देखने को मिलेगा? तो जब प्रकाश स्रोत और जो प्रेक्षण बिंदु है, जो देखने वाला है, उसके और प्रकाश के स्रोत के बीच में जो द्वारक या अवरोधक होता है उनकी जो परिमित दूरी होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? दोनों तरफ जो है आपके दूरी जो है वो परिमित होनी चाहिए, फाइनाइट डिस्टेंस होने पर तो आपका जो विवर्तन मिलेगा उसे हम फ्रेनेल विवर्तन नाम देंगे। तो फ्रेनेल विवर्तन का मतलब सीधा सीधा याद रखना कि परिमित दूरी है, ठीक है। अब किसके बीच में? तो प्रकाश के स्रोत तथा प्रेक्षण बिंदु दोनों जब द्वारक या अवरोधक से परिमित दूरी पर होते हैं तब आप जो है इसका फ्रेनेल विवर्तन का एक डायग्राम भी बना सकते हैं, छोटा सा अगर बनाना चाहें तो। मान लीजिए ये अपना स्रोत है और एक यहाँ पर पट्टियां लगी हुई है जो अवरोधक या द्वारक का काम करेगी, ठीक है। ये आ गया द्वारक। अब आगे जो है इसका पूरा जो पैटर्न मिलेगा वो यहाँ मिलेगा, क्लियर, जो कि अपन प्रेक्षण बिंदु या पर्दा कह सकते हैं।
देखिए क्या होगा, यहाँ से लाइट चलेगी और ये आई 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 ये यहाँ टकरा गई, ठीक है। यहाँ टकराने के बाद अब ये सीधे सीधे ऐसे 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 डेविएट होकर गई, और इधर भी क्या होगा, ये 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 ऐसे आएगी, ठीक, ये आ गई। अब क्या होगा, अब यहाँ पर, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो है पूरा एक पैटर्न बनेगा तीव्रता का, और वो कुछ पैटर्न इस प्रकार से होगा, ठीक है। और ये यहाँ से यूँ ऐसे, ऐसा पूरा एक जो है इसके अंदर पैटर्न बन जाता है। और आप ये समझ सकते हैं कि यहाँ पर इंटेंसिटी ज्यादा होती है, ठीक है, समझ में आ गई बात। और यहाँ पर अब जो है आपको बता दूँ कि देखो भाई, प्रकाश तो इसने तो ऐसे ही डेवलप किया होगा ऐसे गोलाइयों में, लेकिन ये जो है अल्टीमेटली क्या होता है, यहाँ से डेविएट होने के बाद इस प्रकार से जाता है। तो ये अपना क्या है, द्वारक है, बस यही है फ्रेनेल विवर्तन, और कुछ भी नहीं है इसके अंदर। और इसी प्रकार से जो है डेविएशन होता है, डेविएशन होने के बाद ये तीव्रताएँ हैं अलग अलग, देखो है ना, ये किसका है क्रम, ये तीव्रता, प्रकाश की जो तीव्रता होती है उसका ऑर्डर है, एक मिनट, तीव्रता वितरण, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इंटेंसिटी अलग अलग ऐसे जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। समझ में आ गई बात, क्लियर है। तो ये है आपका फ्रेनेल विवर्तन। इसमें तो बात इतनी ही याद रखनी है कि जब आपका क्या होगा, परिमित दूरी होगी तब फ्रेनेल विवर्तन दिखेगा, और जब अभी आगे देखेंगे कि अनंत दूरी पर होगा या प्रभावी दूरी जब अनंत होगी, अपरिमित दूरी होगी, तब क्या होगा, फ्रॉनहोफर विवर्तन होगा। बस ये याद रखना है, ठीक है। चलिए तो इसको लिख लिया होगा। अब मैं आगे की तरफ बढ़ता हूं और इसके अंदर ही एक छोटा सा पॉइंट और लिखना है। ऐसा करिए यहीं पर लिख लीजिए, है ना, इधर आ जाएगा, लिख लीजिए। इसमें, इसमें आपतित, इसमें आपतित व विवर्तित, आपतित व विवर्तित तरंगाग्र वेव फ्रंट, तरंगाग्र गोलीय या बेलनाकार, गोलीय या बेलनाकार होते हैं।
ठीक है, समझ में आ गई बात। तो इसमें जो है आपतित और विवर्तित जो अपनी तरंगाग्र है वो गोलीय होगी या फिर बेलनाकार होती है। तो ये जो पैटर्न मिलता है ना, ये भाई या तो गोलीय होगा या बेलनाकार होगा, बस ये पॉइंट है जो कि याद रखना पड़ेगा। सीधा सीधा जो है आपका थ्योरेटिकल क्वेश्चन आता है कि फ्रेनेल विवर्तन के अंदर जो तरंगाग्र है वो कैसी मिलेगी, तो गोलीय या फिर बेलनाकार मिलती है, बस इतना सा याद रखना। ठीक, चलिए आगे आ जाती है बात अब अपने किसकी, फ्रॉनहोफर विवर्तन की। किसकी बात आ जाती है, फ्रॉनहोफर विवर्तन के बारे में। तो फ्रॉनहोफर विवर्तन जैसा कि बताई दिया है कि फ्रेनेल विवर्तन में परिमित दूरी होती है और फ्रॉनहोफर विवर्तन के अंदर अपरिमित दूरी या अनंत दूरी होती है। ठीक है, चलिए तो इसका भी डायग्राम बना लीजिए जल्दी से और इसको भी लिख लीजिए, ज्यादा कुछ समझाने वाली बातें हैं नहीं। फ्रॉनहोफर विवर्तन, ठीक, चलो फ्रॉनहोफर विवर्तन के अंदर लिखेंगे जब प्रकाश स्रोत, जब प्रकाश स्रोत, जब प्रकाश स्रोत एवं प्रेक्षण, जब प्रकाश स्रोत एवं प्रेक्षण बिंदु दोनों, प्रेक्षण बिंदु दोनों की द्वारक से, दोनों की द्वारक से, दोनों की जो द्वारक से डिस्टेंस है, द्वारक से प्रभावी दूरी, प्रभावी दूरी अनंत यानी इनफाइनाइट, अनंत हो, अर्थात, अर्थात आपतित, आपतित तथा, आपतित तथा विवर्तित, विवर्तित तरंगाग्र, आपतित तथा विवर्तित तरंगाग्र दोनों, दोनों समतल, दोनों समतल हो तो, समतल हो तो इस प्रकार, इस प्रकार से प्राप्त विवर्तन, प्राप्त विवर्तन फ्रॉनहोफर, कैसा विवर्तन प्राप्त होगा? विवर्तन फ्रॉनहोफर विवर्तन कहलाता है, फ्रॉनहोफर विवर्तन कहलाता है। समझ में आ गई बात, क्लियर है? तो आपका फ्रॉनहोफर विवर्तन का मतलब क्या है? जब प्रकाश स्रोत एवं प्रेक्षण बिंदु दोनों जो है आपके द्वारक से प्रभावी दूरी कितनी होनी चाहिए? अनंत हो, ठीक है। और आपके आपतित और जो विवर्तित तरंगाग्र है उन दोनों से समतल अगर हमें जो है तरंगाग्र प्राप्त होते हैं तो आपके इस प्रकार के विवर्तन को आप क्या कह दोगे? फ्रॉनहोफर विवर्तन कहोगे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि आपतित तथा विवर्तित तरंगाग्र कैसी प्राप्त होनी चाहिए, गोलीय या बेलनाकार, तो आप कहोगे फ्रेनेल विवर्तन हुआ है। अगर समतल मिल रही है तो फ्रॉनहोफर विवर्तन हुआ है। और ऑब्वियस सी बात है कि कोई कितनी ही गोल वस्तु हो या गोलाई में हो, बेलनाकार हो, लेकिन अगर आप अनंत दूरी से उसको देख रहे हो, क्या कर रहे हो, अनंत दूरी से अगर उसको देख रहे हो, तो फिर आपको वो वस्तु हमेशा एक प्लेन यानी एक समतल के रूप में ही दिखाई देगी। समझ में आ गई बात? तो फ्रॉनहोफर विवर्तन क्या होता है, मुझे उम्मीद है कि आप इन चीजों को समझ पाए होंगे। अब इसमें ज्यादा और कुछ भी है नहीं, अगर आप डायग्राम बनाना चाहो तो एक डायग्राम छोटा सा और बना सकते हैं, और डायग्राम में कुछ भी नहीं है, सीधा सा बात है, बस ये देखो ऐसा पॉइंट है और ये यहाँ पर जो है अपने क्या बना देते हैं आपका जो इसमें क्या बोलते हैं द्वारक, और द्वारक के बाद में ये प्रकाश ऐसे गया, ये इधर से प्रकाश ऐसे गया। समझ में आ गई बात? और ये प्रकाश जो है अब आगे जाता रहेगा, जाता रहेगा, और ये कैसा मिल रहा है देखो, अब आगे जहां भी मिलेगा एक प्लेन के रूप में मिल जाएगा, बस और कुछ नहीं। तो इसका डायग्राम इसी प्रकार का बनता है और इस तरह जो है ऐसे बहुत ही लो इंटेंसिटी के साथ होता है, तो ये प्लेन कहलाता है बस, ठीक है। डायग्राम की इसमें जरूरत है नहीं, मिटा दो, समझ में आ गया होगा आपके बस। जो थ्योरी है वो याद रखनी है, सीधी सीधी सी बात है और कुछ नहीं इसमें तो, ठीक। अब जो है अपन थोड़ा सा इसके अंदर भी गणित को घुसाई देते हैं, क्योंकि जहां physics है वहां गणित होनी ही चाहिए थोड़ी बहुत, तो तभी तो मजा आता है, तभी तो चीजें थोड़ी सी समझ में आएगी। तो अब आप लिख सकते हैं कि एकल झिर्री के कारण, एकल झिर्री मतलब जहां अपन ने यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में देखा था कि दो स्लिट बना रहे थे S1 और S2। अब अपन यहां पर क्या करेंगे, केवल एक स्लिट बनाएंगे, एक झिर्री के कारण फ्रॉनहोफर विवर्तन जो है उसमें थोड़ी सी कुछ इंटेंसिटी वगैरह के फॉर्मूले हैं वो आपको लिखने हैं, ताकि अपने आगे जो है क्वेश्चंस आए तो अपन कर सकते हैं। ये बहुत ज्यादा डीप में जाकर के लिखवा रहा हूं, टेंशन लेने की बात नहीं है, लिख लीजिए।
एकल झिर्री, एकल झिर्री के कारण, एकल झिर्री के कारण फ्रॉनहोफर विवर्तन, क्या? फ्रॉनहोफर विवर्तन, फ्रॉनहोफर विवर्तन, ठीक है। अब इसको अपन अच्छे से समझेंगे कि ये है क्या और इसको नोट डाउन करेंगे। समझ में आ गई बात? तो चलिए इसका एक डायग्राम है वो बना देते हैं। तो ये देखिए आपके सामने ये दो डायग्राम बनाने हैं हमें फ्रॉनहोफर विवर्तन को समझने के लिए। इसमें क्या होता है बेसिकली कि ये आपका एक सोर्स है जो लाइट को क्रिएट करेगा, जो प्रकाश जो है वो देने वाला है, और फिर ये प्रकाश आता है और ये झिर्रियां बनाई गई है, ये झिर्री है बीच में, ठीक है। मतलब दो गत्ते थे, पूरे ऊपर से पूरा पैक गत्ता था, उसके बीच में अपन ने गोला एक कट कर दिया, ठीक है, जो कि ये रहा, और वहां से अब ये प्रकाश आ रहा है। अब ये प्रकाश क्या होता है कि थोड़ा सा डेविएट होगा यहाँ पर टकराने से और ये ऊपर जा रहा है, देखो ये पी बिंदु ये रहा है ना, और ये सी बिंदु पर भी जाएगा कुछ प्रकाश, बस। तो ये जो प्रकाश ऐसे डेविएट होकर के गया ऊपर, देखो थोड़ा सा है ना, थोड़ा ऐसे नीचे भी गया होगा, तो इसकी जो प्रकाश जहां पर ये फैला है, इस प्रकाश की अगर इंटेंसिटी देखें, तीव्रता देखें, तो उस तीव्रता का जो ग्राफ है वो कुछ इस प्रकार से बनता है। ये देखिए आप क्या हो रहा है, ऐसे ऊपर, फिर ये थोड़ा सा ऊपर है, फिर और ऊपर है, फिर नीचे है, ऐसे, मतलब इंटेंसिटी जो है सेंटर में यहां पर सी बिंदु के आसपास तो बहुत ज्यादा है, लेकिन इसके दाएं और मतलब ऊपर या नीचे देखें, जैसा इसमें दाएं बाएं है, तो आप देखेंगे कि इंटेंसिटी धीरे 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 कम होती जा रही है। तो ये जो कम होती जा रही है इंटेंसिटी, यही बस आपका जो है क्या कहलाता है, विवर्तन है। और यही आपका एकल झिर्री के कारण फ्रॉनहोफर विवर्तन का एक्सपेरिमेंट था। इन्होंने यही बताया था कि देखिए बस ऐसे इंटेंसिटी प्रभावित होती है, और इस इंटेंसिटी को डिस्क्राइब करने के लिए फॉर्मूला भी दिया, I is equal to I C sine alpha upon alpha का स्क्वायर, और आई सी का मतलब है यहां वाली सेंटर वाली इंटेंसिटी। समझ में आ गई बात? तो I is equal to I C into sine alpha upon में अल्फा का होल स्क्वायर। समझ में आ गई बात? बस। तो अब इसके अंदर देखिए आपको, जैसा कि हमने व्यतिकरण में बताया था कि उच्चिष्ट बिंदु मिलेगा जहां पर इंटेंसिटी ज्यादा होगी, निम्निष्ट बिंदु होगा जहां पर इंटेंसिटी तीव्रता कम होगी। तो अब इसके अंदर भी अलग-अलग बिंदु मिल रहे हैं। देखो यहाँ हाईएस्ट तीव्रता है, यहाँ थोड़ी सी कम, यहाँ इससे कम, यहाँ इससे कम, ऐसे अलग-अलग अलग-अलग इंटेंसिटी मिली है हमें, है ना, कम होती गई है इंटेंसिटी। तो जो इंटेंसिटी का अलग-अलग अगर हम देखेंगे तो प्रथम उच्चिष्ट पर कितनी मिली होगी, द्वितीय उच्चिष्ट पर कितनी है, प्रथम निम्निष्ठ पर कितनी है, उसका एक फॉर्मूला है, वो लिखना है और वो एग्जाम में सीधे सीधे पूछा जा सकता है। उसके बाद सीधा इसका क्वेश्चन है, ज्यादा विवर्तन के अंदर कुछ है भी नहीं, ठीक है। चलिए तो अब आप लिख लीजिए प्रथम निम्निष्ठ, इसमें आप डायरेक्ट आप फॉर्मूला लिखेंगे प्रथम निम्निष्ठ, ठीक है, प्रथम निम्निष्ठ मतलब फर्स्ट मिनिमम, और वो क्या होगा, first minimum A sine theta is equal to lambda. क्या हो जाएगा, A sine theta is equal to lambda. तो यहां से निकल करके आया कि साइन थीटा बराबर लैम्डा अपॉन में ए, साइन थीटा बराबर क्या आ गया, लैम्डा अपॉन में ए निकल कर आ गया, ठीक है। अब निम्निष्ठ बिंदु की अगर बात करें, निम्निष्ठ बिंदु, ये तो देखो भाई पहला निम्निष्ठ होगा ना उसके लिए रिलेशन है, लेकिन अगर कोई और भी निम्निष्ठ बिंदु है तो उसके लिए क्या होगा, तो निम्निष्ठ बिंदु के लिए आपका हो जाएगा A sine theta n is equal to n lambda. क्या हो जाएगा, A sine theta n is equal to n lambda हो जाएगा। क्लियर। जहां पर आप एन की value one two three four up to infinite ले सकते हो। समझ में आ गई बात। तो प्रथम निम्निष्ठ होगा A sine theta is equal to lambda, तो sine theta equal to lambda upon A. ये तो है प्रथम निम्निष्ठ के लिए, लेकिन अगर आपसे पूछ लेवे कि तृतीय निम्निष्ठ बताइए, तो तृतीय निम्निष्ठ के लिए आप क्या करोगे, A sine theta is equal to three lambda. ऐसे समझ में आ गई बात। तो ऐसे आप जो है अलग अलग निम्निष्ठ बिंदुओं को निकाल सकते हो। तो ये याद रखना कि आपका ये निम्निष्ठ बिंदु का फॉर्मूला या रिलेशन क्या होता है, इस पर बेस्ड क्वेश्चन आएगा। वहां पर वैल्यू रखना एन की और सॉल्व कर देना। लैम्डा की वैल्यू दे रखी होगी और एन की वैल्यू दे रखी होगी, साइन थीटा की दे रखी होगी, ए पूछ लेगा, ए दे रखा होगा, साइन थीटा दे रखा होगा, लैम्डा दे रखा होगा, एन पूछ लेगा, बस ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। चलो इसके बाद में प्रथम उच्छिष्ट, प्रथम उच्छिष्ट की बात करते हैं। तो प्रथम उच्छिष्ट जो है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका A sine theta is equal to three lambda upon two. क्या हो जाएगा, A sine theta is equal to three lambda upon में टू हो जाएगा। और बात करें अगर उच्छिष्ट बिंदु की, भाई और कोई दूसरा उच्छिष्ट बिंदु चाहिए हो तो, तो उच्चिष्ट बिंदु का रिलेशन है, उच्चिष्ट बिंदु इज इक्वल टू होता है A sine theta n is equal to two n plus one into lambda upon में टू, ठीक है। और यहाँ पर भी एन की वैल्यू क्या होगी, one two three four up to infinite. समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? बस तो ये याद रखना, बस इसी चीजों को अगर आपने याद रख लिया, और इनमें भी ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये और ये। क्यों? क्योंकि भाई अगर प्रथम उच्छिष्ट की बात करेगा तो एन बराबर वन रख देना, प्रथम निम्निष्ठ की बात करेगा एन बराबर वन रख देना, ये और ये तो आ जाएंगे। तो ये दो फॉर्मूले मेन जो है वो याद रख लेना, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। अब आपको ये और बता दूं कि आपका जो विवर्तन निम्निष्ठ है ना, ये जो निम्निष्ठ बिंदु की बात कर रहे थे अपन, तो निम्निष्ठ बिंदु पर ऐसा मत समझ लेना आप कि बिल्कुल ही यहां पर जो है तीव्रता होगी ही नहीं, शून्य हो जाएगी। नहीं, तीव्रता शून्य नहीं होती है, अल्प होती है, कम होती है धीरे धीरे, ठीक है। आपने ग्राफ में देखा होगा, ये ग्राफ देखो कम होता जा रहा है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही स्ट्रेट लाइन में कन्वर्ट हो जाएगा, जीरो नहीं होगा, क्या होगा, कम होता जाएगा, धीरे धीरे अल्प वैल्यू होती जाएगी, जैसे zero point zero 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 one, लेकिन जीरो तो नहीं है ना, इंटेंसिटी तो है कुछ ना कुछ तो। तो ये बात याद रखना कि अगर आपसे पूछ ले वे कि विवर्तन निम्निष्ठ बिंदु पे क्या तीव्रता शून्य होती है, नहीं, तीव्रता शून्य नहीं होती है, तीव्रता अल्प मान की होती है या कम होती है। समझ में आ गई बात? ये चीज याद रखिएगा, इसमें कंफ्यूज मत होना भाई, है ना, क्योंकि ये चीजें जो है, एक सेकेंड, ये चीजें जो है कई बार आपको कंफ्यूज कर सकती है, इसलिए तो आपका विवर्तन जो है यहां पर हुआ समाप्त। अब अपने को करना है एक क्वेश्चन जो आपके आया हुआ है, बढ़िया सा क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, करेंगे लेकिन अपन हिम्मत थोड़ी हारेंगे। चलो करिएगा, क्वेश्चन नोट करिए पहले, बढ़िया क्वेश्चन नोट करेंगे आराम से, है ना। एकल स्लिट, एकल स्लिट विवर्तन, क्वेश्चन नोट करेंगे, एकल स्लिट विवर्तन प्रतिरूप, एकल स्लिट विवर्तन प्रतिरूप में द्वितीय कोटि, द्वितीय कोटि की, द्वितीय कोटि की चमकीली फ्रिंज, चमकीली फ्रिंज केंद्रीय उच्छिष्ट, चमकीली फ्रिंज केंद्रीय उच्छिष्ट केंद्रीय उच्छिष्ट के केंद्र से के केंद्र से 1.4 mm दूरी पर है। कितनी है? 1.4 mm यानी 1.4 मिलीमीटर है। पर्दा 0.80 चौड़ाई 0.80 mm मिलीमीटर चौड़ाई की स्लिट की स्लिट से स्लिट से 80 सेंटीमीटर दूर, कितना? 80 सेंटीमीटर दूर है। एक वर्णी एक वर्णी आपतित प्रकाश, एक एक वर्णी आपतित प्रकाश प्रकाश मानते हुए मानते हुए तरंग दैर्ध्य। एकल वर्णी का मतलब है आप एक ही कलर का प्रकाश मानिए और फिर उसका जो है आप क्या निकालिए, तरंग दैर्ध्य निकालिए। तो एक आपतित प्रकाश को मानते हुए तरंग दैर्ध्य की गणना करो, ठीक है। क्या करनी है? गणना करनी है। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन आपका। अब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन वापस से सुन लीजिए एक बार। एकल स्लिट विवर्तन प्रतिरूप, है ना। तो सीधा सीधा दिख गया हमें कि भाई हमारे जो अभी जस्ट पीछे फॉर्मूले यूज हुए हैं स्लिट विवर्तन वाले एकल झिर्री, है ना, वही बात करनी है फ्रॉनहोफर विवर्तन की। फिर द्वितीय कोटि की चमकीली फ्रिंज, द्वितीय कोटि का मतलब क्या हुआ, एन बराबर दो होगा, दो, द्वितीय कोटि का मतलब हुआ द्वितीय निम्निष्ठ, द्वितीय कोटि की चमकीली फ्रिंज, तो यहाँ पर उच्चिष्ट वाला आ जाएगा, ठीक है। चमकीली बोला इसलिए उच्चिष्ट, अगर काली बोलता तो निम्निष्ट आता। चमकीली फ्रिंज केंद्रीय उच्चिष्ट के केंद्र से, केंद्रीय उच्चिष्ट कौन सा होता है, जहां पर साइन थीटा बराबर वाई अपॉन में लेमडा होता है, आपको पता ही होगा, ठीक है। तो उसके लिए 1.4, 1.4 mm दूरी पर है कौन, पर्दा, क्लियर। और आपसे बोला है 0.80 चौड़ाई की स्लिट से 80 सेंटीमीटर दूर है, तो पर्दा कितना दूर है, 80 सेंटीमीटर दूर रखा गया है। और एक वर्णी आपतित प्रकाश मानना है और तरंग दैर्ध्य की गणना करनी है। तो देखिएगा इसके अंदर और कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले तो Y2 कितना दे रखा है।
वाई टू का मतलब हो गया आपका क्या, तो वही क्या भाई, अरे कौन सा, द्वितीय कोटि और केंद्र के बीच में जो केंद्र पर उच्चिष्ट मिलेगा उसके बीच की जो दूरी होगी उसी को तो वाई कह रहे थे। वो जो आपको व्यतिकरण वाला भी याद रखना ही है और विवर्तन याद रखना है, दोनों को यहाँ पर मिक्स करना पड़ेगा। तो वाई टू बराबर आ जाएगा 1.4 एम एम, यानी कि आ गया 1.4 इंटू टेन की power minus three metre. Clear. इसके बाद में इसके अंदर हमें डी निकालना था। कैपिटल डी क्या होता है आप लोगों को पता ही होगा, प्रदेय और जो स्लिट है उनके बीच की दूरी, जो कि कितनी दे रखी है हमें 80 सेंटीमीटर। 80 सेंटीमीटर है तो ये हो गया 80 इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर। समझ में आ गई बात, ठीक है। इसके बाद में और क्या दे रखा है, ए दे रखा है हमें, स्लिटों की चौड़ाई कितनी दे रखी है तो 0.80 एम एम है ना, 0.80 एम एम। तो इसको अगर हम मीटर में बदलेंगे तो ये हो जाएगा 8 इंटू टेन की पावर माइनस फोर मीटर। तो हमारे पास वाई टू है, डी है, ए है, और द्वितीय चमकीली फ्रिंज के लिए क्या हो जाएगा, तो आप लोगों को पता होगा कि sine theta is equal to क्या होता है भाई, वाई अपॉन में डी होता है, और ए साइन थीटा बराबर क्या आ जाएगा, तो two N plus one upon में टू इंटू लेमडा, और एन की जगह पर क्या पुट करोगे, टू पुट करोगे। समझ में आ गई बात, उससे करेंगे इसको सॉल्व। तो देखिएगा इधर कर रहा हूं मैं, अब हमें ये पता है साइन थीटा बराबर होता है वाई अपॉन में डी, और हम अभी पीछे जस्ट पढ़ चुके हैं कि ए साइन थीटा बराबर होता है two N plus one upon में टू इंटू में क्या आता है हमारे, अरे भाई क्या आता है, लेमडा। समझ में आ गई बात, अरे बताया था ना अभी जस्ट पीछे। बस अब साइन थीटा की value y upon D put कर दो, तो ए इंटू वाई अपॉन में डी बराबर में two N plus one divide by two into lambda, ठीक है। इसका मतलब अब हमें इसको सॉल्व करके क्या निकालना है यहाँ से, लेमडा। तो अगर मैं सीधा सीधा एक रिलेशन दे दूं तो y, uh, lambda is equal to क्या आ जाएगा, देखिए टू का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा टू ए वाई, ठीक है, divide by D into two N plus one. बस अब इसके अंदर देखो सभी वैल्यूज दे रखी है, y ये रहा, d ये रहा, a ये रहा, तो यही तो चाहिए, y चाहिए, a चाहिए, d चाहिए, और n दे रखा है कितना, तो सेकंड बोला है तो n बराबर टू पुट करोगे बस।
तो देखिए अब टू इंटू ए की वैल्यू कितनी है, एट इंटू टेन की पावर माइनस फोर इंटू में वाई की वैल्यू कितनी है तो वन पॉइंट फोर इंटू टेन की power minus three divide by D की वैल्यू कितनी है एटी इंटू टेन की पावर माइनस टू इंटू में two into two plus one, ठीक है। अब इसको आप जो है अपने हिसाब से खुद सॉल्व कर लीजिएगा। मैं देख लेता हूं इसका फाइनल आंसर कितना आएगा। तो फाइनल आंसर आ जाएगा इसका 560 नैनोमीटर, ठीक है। अब आप इसको खुद अपने हिसाब से कैलकुलेशन तो सॉल्व कर ही लोगे। तो आपने देखा कि कैसे जो है व्यतिकरण यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट जो अपन ने पीछे पढ़ा है वो, और आपका फ्रॉनहोफर विवर्तन का जो रिलेशन बताए हैं अभी पीछे, इनका यूज अपन ने कैसे किया है। समझ में आ गई बात भाई। देखो वाई डी ए ये सब रिलेशन वो व्यतिकरण में से काम आ गए, और यहाँ पर हमें चाहिए था साइन थीटा का मान, तो साइन थीटा का मान अपन ने ले लिया व्यतिकरण से, और A sine theta is equal to होता है two N plus one upon two into lambda. ये हमें पता चला था अभी फ्रॉनहोफर विवर्तन से। समझ में आ गई बात। और फिर क्या करा, इसको उठाकर यहाँ पुट कर दिया, सॉल्व कर दिया, लेमडा की वैल्यू आ गई 560 नैनोमीटर। इस प्रकार से हमने क्या कर लिया, विवर्तन टॉपिक को भी कंप्लीट कर लिया। तो ऐसा न्यूमेरिकल क्वेश्चन ही बनेगा, जैसा कि अभी जस्ट समझाया था मैंने कि न्यूमेरिकल वैल्यू में क्या होगा। देखो यहाँ पर क्या क्या दे रखा है आपको, y दे दिया, d दे दिया, a दे दिया, ठीक है, और साइन थीटा को कन्वर्ट करवा दिया। फिर पूछा क्या, लेमडा। अगली बार क्या करेगा, आपके अगर एग्जाम में आएगा तो हो सकता है लेमडा दे रखा होगा, d दे रखा होगा, a दे रखा होगा, y पूछ लेगा, ठीक है, या फिर y दे रखा होगा, a दे रखा होगा, लेमडा दे रखा होगा, d पूछ लेगा। तो बस ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं न्यूमेरिकल के अंदर, एक ही फॉर्मूले को अलग-अलग मैनिपुलेट करवा करके आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसलिए आपको तो क्या करना है कि अपने फॉर्मूले कंटेस्ट करने हैं और जितने क्वेश्चन यहां करवा रहा हूं पहले उनको तैयार करना है, उसके बाद में जो है आपको आगे के लिए प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो वो तो सही बात है कि प्रैक्टिस मेक्स अ परफेक्ट, लेकिन प्रैक्टिस आपको परफेक्ट तब बनाएगी ना जब अपन प्रैक्टिस भी सही तरीके से करें। केवल और केवल लिखे जा रहे हैं, लिखे जा रहे हैं, कुछ पता ही नहीं है क्या लिख रहे हैं, तो फिर क्या फायदा है। क्या देख देख के सॉल्यूशन लिख रहे हैं, उसका भी कोई फायदा नहीं। कॉन्सेप्ट अगर एक ही क्वेश्चन में सीख गए तो आगे दस क्वेश्चन करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। समझ में आई बात? कॉन्सेप्ट सीखिए और अच्छे से समझने का प्रयास करिए।
Love you all of you, please take care and please share with the friends. आज की क्लास को मैं यहीं समाप्त करूंगा और अगले वीडियो में अपन लेकर के मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक आपका ध्रुवण एवं ध्रुवण मापी, यानी कि पोलरीमीटर और पोलराइजेशन क्या होता है उसके बारे में अच्छे से समझेंगे और अपन जो है फिर इस टॉपिक को पूरा करेंगे। तो लास्ट में यही कहना चाहूंगा कि लाख दलदल हो पैर जमाए रखना, हाथ खाली ही सही ऊपर उठाए रखना। कौन कहता है चलनी में पानी नहीं टिकता, अरे मेरे दोस्त पानी को बर्फ बनने तक हौसला बनाए रखना, पानी का बर्फ बनने तक हौसला बनाए रखना। तो love you all of you, आप सभी लोग जो है हौसला बनाए रखिए, जब तक VACANCY नहीं आती है अपनी तैयारी को लगातार करते रहिए और जिस दिन आपको सफलता मिल जाए ना उसके बाद में अपने आगे की चीजों को करिएगा। तब तक सभी चीजें छोड़ दीजिए, ना शादी ब्याह में जाना है, ना किसी की पार्टी में जाना है, ना किसी कहीं और घूमने फिरने, कुछ नहीं करना है, सब छोड़ दीजिए, केवल पढ़ाई पर फोकस करिए। सब इंस्टा फेसबुक सब बेवफा है, सब बाद में धोखा देते हैं, कोई लास्ट में नहीं पूछेगा आपसे। जब कमाने के लिए मजदूरी करोगे ना, दस दस हजार रुपए के लिए भी लोग कितना बारह बारह घंटे काम करवाएंगे, तब आपको पता चलेगा कि अच्छा पढ़ लिए होते तो शायद अच्छा होता। तो love you all of you, ध्यान रखिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और पढ़ाई में व्यस्त रहिए।